क्या आपने ये कभी भी सोचा है कि diamonds x-ray में कैसे दिखते हैं? मतलब humans x-ray में कैसे दिखते हैं? वो तो आपको पता ही होगा लेकिन आखिर diamonds x-ray में कैसे दिखते हैं? और उनके x-ray में इतना special क्या है? तो अब आपको भी ये जानना होगा कि आखिर वो कैसे दिखते है एकसरे में तो ये वीडियो को पूरा देखते रहिए ताकि आप ये जान सको कि डाइमेंड्स एकसरे में कैसे दिखते हैं और एक भी इंटरस्टिंग फैक्ट बिल्कुल भी मिस मत करना तो चलिए शुरू करते हैं तो क्या भी गैस कर सकते हैं कि उन अंडों में ऐसा क्या खास था नहीं वो सोने के अंडे नहीं थे लेकिन उन एग का जो योग था मतलब बीच में जो योग होता है वो ग्रीन कलर का था मतलब ये तो हमें पता है कि जो योग होता है वो येलो या औरेंज कलर का होता है लेकिन ये वाला योग ग्रीन कलर का था और ये क्यों हुआ इस पर अभी भी साइंटिस्ट रिसर्च कर रहे हैं फैक्ट नामर 24 साइकोलिजिस्ट की हिसाब से जो परफेक्शनिस्ट होते हैं उनके डिप्रेशन में जाने के ज्यादा चांसे होते हैं मतलब जो लोग परफेक्शनिस्ट में बिलीव करते हैं उनका डिप्रेशन में जाना बहुत कॉमन होता है और ऐसा इसलिए क्योंकि वो अपने failures के बारे में बहुत ज्यादा सोचेगे और अपने लिए बहुत critically सोचते हैं वो लोग और इससे उन पर बहुत negative effect पड़ता है पाक नमबर 23, Robert Downey Jr. ने Spider-Man Homecoming में जो acting की थी उसका क्या को पता कि उन्होंने हर मिनिट का कितना कमाया था एक बार guess कीजिए और फिर comment कर कर बताओ कि एक मिनिट में उन्होंने कितना कमाया होगा आपने कोई number guess कर लिया होगा तो आपने कितना guess किया होगा दस रजार डॉलर, एक लाग डॉलर, पांच लाग डॉलर भी किया होगा लेकिन आपको बता दू कि सिर्फ एक मिनिट के लिए उन्होंने वन मिलियन डॉलर्स मतलब दस लाग डॉलर्स कमाया थे इस मूवियों में act करके वो भी हर मिनिट का यह फोटो देखिए, यह दिखाती है कि हमने इन तीनों प्लानेट्स की फोटो पहले जब खीची थी तब कैसे थे और अब जो फोटो हमने खीची है, वो कैसी दिखती है इससे आप देखी सकते हो कि कितनी डिवलेप्मेंट हुगी है टेकनोलोजी में, है ना मज़ेदार यह वाला फैक्ट बहुत ध्यांत से दुनना और फैक्ट यह है कि जो भी हम सास लेते हैं और आखे ब्लिंक करते हैं वो आटोमाटिकली करते हैं और उसके बारे में मैं पता भी नहीं चलता है लेकिन जैसी मैंने आपको यह फैक्ट बताया आप दोनों चीजे खुद करने लगे हो मतलब अब जो आप सास ले रहे हो और आखे ब्लिंक कर रहे हो वो दोन आपको मैनूली करना पड़ रहे हैं और ऐसा इसलिए क्योंकि जैसे आपके ब्रेन को यह पता चलता है वो दोनों चीजे consciously मतलब होश में आकर करने लगता है पैक नमर 20 एक research ने ढूंडा है कि college जो होता है उसके first two years useless होते हैं मतलब जो दो साल में जो कुछ भी आपको college बताता है उसके लिए दो साल का समय चाहिए ही नहीं होता मतलब इससे कम समय में वो सब आपको बता सकते हैं इसलिए इस research के हिसाब से जो college के first two years होते हैं वो useless होते हैं क्या आपको लोगों पर trust करने में डर लगता हैं अगर हां तो आपको पिसांत्रोफोबिया है जो होता है fear of trusting people और यह पिसांत्रोफोबिया इसलिए होता है क्योंकि उस इंसान ने अपने past में किसी पर trust किया था लेकिन वो experience सही नहीं था इसलिए उस इंसान को अब future में किसी पर भी trust करने से डर लगता है इसको पिसांत्रोफोबिया कहते हैं तो comment करकर ज़रूर बताना कि क्या आपको यह फोबिया है fact number 18 गाडियों में तो होन्स होते हैं लेकिन कि आपने कभी भी यह सोचा है कि क्या एरप्रेंस में होन्स होते हैं तो इसका answer है हाँ लेकिन आप पूछोगे कि एरप्रेंस में होन्स की क्या जरूरत तो मैं आपको एरप्रेंस में जो होन्स होते हैं उसका भी use बता देता हूँ और जैसे कार में जो होन्स होते हैं जिसका इस्तमान हम लोगों को और दूसरी गाड़ी को alert करने के लिए करते हैं वैसा use airplane के haunts का नहीं होता और airplanes अपने haunts तब इस्तमाल करते है जब वो जमीन पर होते हैं अपने crew members को signals देने के लिए आग number 70 यह drawing देखो अब मैं आपसे पूछू कि इस drawing में आपको क्या-क्या दिख रहा है तो आप बोलोगी कि कुछ lines और curves है ना? लेकिन आपको एक बात बता दू जिसको सुनकर आप शौक ड्रह जाओ और वो है कि इस drawing में सारी straight lines है मतलब यह पूरी drawing सिर्फ straight lines की helps ही बनाई हुई है है ना amazing? Fact number 16 क्या आपको पता है कि Switzerland में इतने सारे nuclear shelter है कि emergency के बग मतलब जैसे nuclear war के time वो अपनी सारी population को nuclear shelter में जगा देकर protect कर सकते है Fact number 15 आपके मन में कभी न कभी ये question आया होगा कि एक airplane में कितना fuel होता होगा तो एक airplane में जितना fuel होता है अगर हम उससे गाड़ी को चलाने के कोशिश करे तो वो गाड़ी इस धर्ती के around 4 बर चकर लगा लेगी उतने fuel से जितनी capacity होती है एक airplane की fuel भरने की Fact number 14 आपने संडाइल के बारे में जरूर सुना होगा जो time बताने के काम आते थे लेकिन आपने ऐसा संडाइल कभी नहीं देखा होगा यह है एक 3D printed संडाइल जो digitally time बताते हैं मतलब संड की position से इसकी shadow का design अलग हो जाता है और फिर digitally हम time का पता लगा सकते हैं यह सच में एक बहुत ही इनोवेशनल invention है Fact number 13 एक sunfish नाव का aquatic animal होता है और यह जो fish है वो किसी और जानवर से सबसे ज्यादा अंडे दे सकता है लेकिन interesting बात तो अब आईगी लेकिन उससे पहले आप ही guess करिए कि यह जानवर एक बारी में कितने अंडे दे पाता होगा तो यह sunfish एक बारी में 300 million अंडे तक दे सकता है मतलब से एक बारी में 300 million अंडे Fact number 12 यह photo देखिए इसमें आपको क्या देखा है अब आप समझ ही गए होगे कि यह photo क्या है तेकिन जब आपनी यह पहली बार देखी होगी तो आपको लगा होगा कि यह eagle phone से photo खीश रही थी लेकिन यह phone reflection है phone की और जो आदमी photo खीश रही है ना amazing photo इस photo की timing एकदम perfect थी Fact number 11 एक बार एक आदमी ने 2014 में एक diamond चुरा लिया था और उस diamond की cost 1,60,000 डॉलर की लेकिन उस आदमी ने इस 1,60,000 डॉलर के diamond को सिर्फ 20 डॉलर के drugs लेने के लिए बेश दिया मतलब 1,60,000 डॉलर के diamond का इस्तमाल उसने 20 डॉलर का drugs लेने के लिए कर दिया Fact number 10 अगर आपने कभी भी ये सोचा है कि क्या ये turtle अपने shell के बाहर आ सकता है तो ये photo देखिए और ये देखकर आप ये समझी सकते हो कि एक turtle अपने shell से बाहर नहीं आ सकता क्योंकि भी अपने shell से जुड़ा होता है Fact number 9 आप सोते वक्त सपना देखना और सनोर करना दोनों एक साथ नहीं कर सकते मतलब अगर आप सनोर कर रहे हो तो आप कोई dream या सपना नहीं देख रहे और अगर आप सपना देख रहे हो तो यह इसलिए क्योंकि diamonds x-ray में गायब हो जाते हैं मतलब दिखाई ही नहीं देते diamonds x-ray में Fact number 7 अगर मैं आप से पूछू कि एक इनसान के पास कितने cycle होती होगी तो आप बोलो कि 0 या 1 क्योंकि कोई 1 से ज्यादा cycle क्यों खरीदेगा लेकिन निदर लैंड में लोग से ज्यादा cycles है और वहाँ पर approximately हर इनसान के पास 1.3 cycles होती है मतलब average में वहाँ पर हर इनसान के पास 1.3 cycles है Fact number 6 इस दुनिया के सबसे बड़े telescope से humans, aliens को search करना शुरू कर देंगे September 2020 से मतलब बस कुछी महीने बाद aliens को ढूणने लग जाएगे लोग इस दुनिया के सबसे बड़े telescope के help से Fact number 5 क्या आपको पता है कि OnePlus 8 Pro phone में accidentally एक ऐसा X-ray camera vision filter है जो plastic और कपड़ों के थूरू देख सकता है मतलब accidentally उस phone के filter में एक ऐसी technology आ गई है जो कपड़े और plastic के थूरू देख सकती है Fact number 4 ये photo देखिए इस photo में आपको कुछ अजीब दिख रहा है तो ध्यान से देखिए इस fool के पीछे धरती है लेकिन और भी हिरान कर देने वाली बात ये है कि ये कोई photoshop ये photo edit नहीं है बलकि ये ऐसा पहला flower है जो space में उगाया गया है Fact number 3 इंडिया ही एक ऐसी country है जहाँ पर दोनो tiger और lion मिलते है मतलब इस दुनिया में सिर्फ एक ही ऐसी country है जहाँ दोनो tiger और lion होते है और वो है इंडिया Fact number 2 ये photo देखिए क्या आप guess कर सकते हो कि ये किसकी microscopic image है नहीं न तो ये shark की skin की microscopic image है Fact number 1 सबसे ज्यादा stress 18 से 33 की age के लोगों में होता है और 33 होने के बाद जो stress level होता है वो reduce होने लगता है लेकिन 18 से 33 तक stress level सबसे ज्यादा होता है तो guys यही थे आपके सारे interesting facts उमीद आपको सारे facts अच्छे लगे होगे अगर वीडियो पसंद नहीं तो like करना मत बूलेगा और ऐसी interesting content के लिए हमारी channel को subscribe करना भी मत बूलेगा thanks for watching मिलते हैं next interesting video में